ये लिप्स्टिक एक पेन बनना चाहती है, पर ये ये नहीं जानती की कैसे? शायद इसे हमारा नया वीडियो देखना चाहिए. एक नई चानल वुहू पर अधिक नई प्रैंक और लाइफ एक्स का पता लगाए. हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको फॉलो करें. मिसमित गुस्से वाली है, उसकी नई स्टूडेंट क्लास में लेट हो गई. ये रही लूसी. मुझे देर से आने के लिए आपको सदा देनी होगी, लूसी को बोर्ट तक आना होगा. लेकिन ये एक्जाम्पल बहुत मुश्किल है. डॉली नई लड़की की मदद करने की कोशिश करती है, वे आईशेडो का इस्तिमाल करेगी. अंदर एक कैलकुलेटर चिपा है, इसकी टीचर ने नोटिस नहीं किया. आईशेडो के मेटल बॉक्स से पैलेट निकालेएं, अंदर एक कैलकुलेटर चिपका है, डबल टेप का इस्तिमाल करें. खाली जगा को लाइट लेके अलग-अलग रंगु से भरें. ग्लेटर के साथ कैलकुलेटर को सजाएं. डॉली ने अपनी मेकब पैलेट का इस्तिमाल करके उत्तर दिया, और ये सही है. लूसी ने ठीट किया, उसके आईशेडो कैलकुलेटर और उसके नई दोस के लिए धन्यवाद. डॉली नई लड़की को इंप्रेस करना चाहती है, और गर्ष से उसके अविश्कार को दिखाती है. क्लिप के साथ ब्लश. कंटेनर से पुराना ब्लश निकाली. और इसे साफ करें. बाइंडिंग क्लिप्स अंदर डाले. छोटे गोले बनाए. उन्हें धक्कन से चिपकाएं. बॉल्च पर स्पार्गली फेस पाउडर और ग्लिटा लगाए. रंगीन पेपर क्लिप के लिए मिट्टे के गोले लगाएं. बाइंडर क्लिप्स के साथ इन्हें कंटेनर में डाल दी. ये ब्लश का कंटेनर नहीं है. ये क्लिप होल्डर है. बहुत प्राक्टिकल. यहां पता चला कि नई स्टूडेंट आखिर कर साई स्कूल में आई है. वो स्टिकी नोट्स के साथ फेस पाउडर ले आई. एक पुराने कंटेनर से फेस पाउडर साफ करी. कंटेनर के आकार से मैच के लिए स्टिकी नोट्स के दो अलग-अलग रंगों को ट्रिम करी. और उन्हें पाउडर और पफ की बजाएं अंदर डाल दी. लूसी का वेचार अच्छा है. एक पाउडर कॉमपाक्ट में टिकी नोट्स चिपाना क्लासिक है. लूसी ने पहले ही अपने स्कूल में स्कूल से प्लाइ मेकप की क्लास लेली होगी. लूसी ने घर्थी की. कोई चिंता नहीं, वे इसे मिटा देगी. और एकी समय में उसके नाखुन के आकार को एड़जस्ट करेगी. सैंड पेपर की एक शीट पर इरेजर पाकेज के आकार को बनाए. इसे कार्ट दे. पीछे से डबल टेप इस्तिमाल करे. सैंड पेपर में इरेजर लपेटे. फाल्तु हिससा ट्रिम करे. मारकर्स के साथ सैंड पेपर को रंग दे. लूसी अपने नाखुनों को अपने डेस्क पर सही से फाइल करती है. मिसमें तुसे हमारे स्कूल के नेमों के बारे में बताने वाली है. लेकिन ये पता चलता है कि लूसी नेमों को पालन कर रही है. ये कोई नेल फाइलर नहीं, ये बस एकी रेजर है. मिसमें ने डॉली के डेस्क पर एक नए ब्यूटी प्रॉड़क्ट को नोटिस किया. ये वही है जो उसे अपने मेकप पाक के लिए चाहिए. आईए एक मेकप प्राइमर इस्तिमाल करें. ओ, बहतर मिसमें. एक कंटेनर में कुछ बचे हुए, मेकप प्राइमर को डालें. बोतुल को साफ करें. इसे क्लियर आलमर ग्लू से भरें. गोल्डन ग्लिटर डालें. इसे अच्छी तरह मिलाएं. मिसमें प्राइमर लगाती है. वे जानती है कि क्या करना है? अरे नहीं, वो अपने पूरे चेरे को एक साथ चिपका लेगी. अंत में मिसमें समझती है कि इस गोनद वाले प्राइमर का क्या हो रहा है? ये किस तरह का फेस मास्क है? उसके विचार और उसकी जुडियां सब एक साथ फस जाते हैं. मिसमें ने बहादुरी से जहरे से निकाब हटा दिया. अंत में वो फ्री है. और लड़कियां इस ब्यूटी टॉर्चर के लिए भुकतान करेंगी. डॉली ने गल्टी की, उसे वाइट आउट चाहिए. लूसी के पास केबल कुछ, कंसीलर है और वो ही काम करेगा. डिश वाशिंग लिकुर्ट का उप्योब करके, कंसीलर की एक पुरानी ट्यूब को अलग करें और साफ करें. पाइपर्ट का इस्तिमाल करें, ट्यूब में वाइट आउट डालें. ट्यूब को वापे साथ रखें. आप बढ़ा सकते हैं, सिर्फ सुंगने से ही नहीं होता, लेकिन ये कंसीलर आपके पेपर पर पूरी तरह से काम करेगा. ये आपके ग्यान की सारी खामियों को छिपा देगा. मिसमित अपने स्कूल के स्वार्ग में कुछ ढून रही है. ओ, वे अंत में उसे EOS मिला. लेकिन इस शिक्षक का EOS खास है. एक खाली EOS कंटेनर को अलग करी और साफ करी. एक यूटिलिटी नाइफ का उप्योग करी और ग्रेड को काटी. और कंटेनर को वापे से एक साथ रखी. एक मारकर को अलग कर ली. उपर से ट्रिम कर दी. कंटेनर को लाइट क्लेर से भरी. मारकर का टुकडा डाली और बाकी जगा को क्लेर से भरी. इसे EOS लिबबाम का अकार दी. टोपी की रूप में एक स्ट्रॉ के टुकडे के साथ मारकर को कवर करी. लड़किया हैरान है. मिसमित नियमों की सबसे सक्ट फॉलोवर है, जो क्लास में अपने होटो को चूने जा रही है. नहीं, ये एक मारकर है. मिसमित इस EOS के साथ अपने होटो को नहीं, बलकि हाइलाइट करने जा रही है. क्या ये अच्छा नहीं होगा, कि यदे हम अपने क्लास का स्केडियूल बना लें? सोमवार को मेक अप लेक्चर, मंगलवार को प्रांक टुटोरियल, और हमें अपना स्केडियूल बनाने में मदद करने के लिए कुछ आसमानने बलश है. बलश के कंटेनर को साफ करी, दूसरी तरफ से स्पॉंज निकाली, कुछ क्रियॉन्स तोड़ी, उनमें से एक हिस्सा दिल क्या कार के साचे में डाली, उन्हें माइक्रोवीव में पिगलाई, कंटेनर में क्रियॉन्स डाली, जब क्रियॉन्स सेट हो जाए, तो इसके पर दिल चिपकाई, टुकडों को जोडने के लिए पिगली हुए क्रियॉन को अपयोग करे, स्पॉंज के लिए स्पेस में दूसरे दिल को चिपकाए, बाके जगा को पिगली हुए क्रियॉन्स से भरी, ये शर्म की बात है कि हमारे अध्यापिकोंने हमारे लिए स्केडियूल की मनजूरी नहीं दी मिसमित फिर से पागल है मेरे ब्लाक बोर्ट को किस ने बरबात किया वे सिर्फ ब्लाश पकड़ी हुए है मिसमित ब्लाश जब्त करती है स्कूल में मेकप की अनुमती नहीं है डॉली अपनी नई क्लास्मेट के बारे में गुप विचारों की अपनी नोटबुक में लिखना चाहती है लेकिन वे रंगे हाथों पकड़ी जाती है तो क्या ये सिर्फ एक मिरर के साथ एक पालेट है मेरे पास यहाँ कोई नोटबुक नहीं साफधानी से पालेट को एक बड़ी मेकप सेट से हटा दी बॉक्स के बेस को गुलापी फेल के टुकड़े से कवर करे और नोटबुक के कवर को पैटन पेपर से सजाए पीछे एक बुक मार्ग को चिपकाए बॉक्स में नोटबुक को चिपकाए एक पैन डाले नहीं ये पैन नहीं अलग रखे और एक पुरानी पर्फ्यूम की बोतल को साफ करे हेलमर्स ग्लीव और ग्लिटर डाले बॉल्पॉइंट पैन की रॉट डाले इससे प्लग और क्याप के साथ बंद करे इसके उपर ग्लिटर छिटके फ्यूँ ये बहतर है शुक्रिया इस नोटबुक में इस तरह के सुन्दर भेस है और अब हमारे पोफ्यूम पैन ले लो और स्कूल के आसपास के घबरे और गफशप लिखो मिस में देखती है कि लड़कियों का लॉकर खुला है और वे लावारेस है और उनकी प्यारी टीचर के साथ उनकी एक भी फोटो नहीं और यहां सारी फणी स्कूल मूमेंट्स है यह बहुत शर्म की बात है उसे ये ठीक करना होगा उसका टेप कहां है? लोशन से एक कंटेनर को साफ करें और एक टेप डिस्पेंसर के हिलावा ले दातों से मेटल पार्ट को हटा दे और इसे कंटेनर की दिवार पर लगा दे कंटेनर का डायमेटर होट डू की स्टेक पर मार्क करें और इसे इसी साइज का कार्ट ले स्टेक के उपर एक टेप रोल लगाए और इसे कंटेनर में डाल दे और इसमें कुछ और टेप के रोल्स लगाए मिसमित अपनी लोशन और उसके एक शांदार तस्वीर के साथ लॉकर तक छुपके से आ जाती है टेप का एक छोटा सा टुकरा और मिसमित अपनी फोटो उसमें लगा देती है इसकूल को ऐसे लोगों को पहचानना चाहिए जो इसे इतना महान बनाते है लूसी सभी के जाने का इंतजार कर रही है ताकि वो मिसमित को एक छोटा सा उपहार दे सके ये एक स्टिक स्किन करेक्TOR है मिसमित को काफी समय से ये कुछ ऐसा ही चाहिए था ओ नहीं, ये तो बस एक पैन है एक पुरानी कंसीलर ट्यूब में से सारा कंसीलर भार निकाल ले छोटे स्पेचुला का इस्तिमाल करे Q-Tip के इस्तिमाल से इसको खाली कर दे एक पैन की आचेन को अलग करे और राइटिंग रोड को भी अलग करे ट्यूब को हाड गूज से भरे और इसमें रॉट डाले लाइट ख्ले से एक बॉल बना ले और इस से ट्यूब को बन कर दे केक पैंड की टिप बनाए और फाल्तू ख्ले को हटा दे सफेद और गोल्ड अक्रिलिक पैंड को मिक्स करे और फ्ले को कलर करे और ट्यूब को शट कर दे मिसमित के पास अभी तक अच्छा कंसीलर नहीं है पर उसके पास एक सारा पैंज का कलेक्शन है ओ बैसे गिफ्ट तो गिफ्ट ही है शुक्रिया लूसी क्या आपको हमारे स्कूल सिप्लाइस पसंद आए जो मेकप की तरह दिखते हैं तो हमें कॉमेंट्स में बताए कि आप अपना कौन सा ब्यूटी प्रोडट्ट स्कूल सिप्लाइ में ट्रांसफर्म करेंगी और हमारी इस वीडियो को लाइक करना न भूले हमारे चैनल ट्रूम ट्रूम को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन जरूर दबाएं